नमस्कार बच्चों, मैं Devaki Nandan Rathore study zone classes के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जो लास्ट क्लास थी अपने, उसमें हमारा जो चैप्टर था वो था चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थों के गुण, यानी कि magnetism and properties of magnetic substances. इसके बारे में अपन स्टडी कर रहे थे और लगभग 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 कंप्लीट चैप्टर होने वाला है, ये पूरा होने वाला है। बस कुछ टॉपिक्स इसके रिमेन्स हैं तो उनको अपन आज की क्लास में डिस्कस कर लेते हैं। तो आइए, क्या है हमारा चैप्टर? चुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थों के गुण। ठीक है बच्चों, इसमें जो आज का हमारा चैप्टर है पदार्थों का चुंबकीय क्षेत्र में, पदार्थों का चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार, यानी कि जो पदार्थ है उनका चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार किस तरीके से होता है। जब चुंबकीय क्षेत्र में उन पदार्थों को रखा जाता है तो ऐसे कौन से पदार्थ होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र के साथ साथ अलग व्यवहार को, अलग प्रॉपर्टी को दर्शाते हैं। यानी कि कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की तरफ आकर्षित होते हैं, वो भी प्रबल बल के साथ, यानी कि स्ट्रोंगली अट्रैक्टेड होते हैं। कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र से प्रतिकर्षित होते हैं, यानी कि जैसे उनको चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे वो चुंबकीय क्षेत्र से दूर जाने की कोशिश करते हैं। कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जिनको चुंबकीय क्षेत्र में यदि रखा जाए तो वो पदार्थ क्या होते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ आकर्षित तो होते हैं, लेकिन बहुत ही दुर्बल बल के साथ। किसके साथ? बहुत ही दुर्बल बल के साथ चुंबकीय क्षेत्र की तरफ खींचते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ आकर्षित होते हैं। तो फेराडे ने ये बता दिया था कि लगभग सभी पदार्थ, यानी कि ठोस, द्रव और गैस, ये सभी चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होते हैं। ये क्या होते हैं डियर स्टूडेंट? चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होते हैं। और पदार्थों का चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार को समझने के लिए जो है फेराडे ने एक प्रयोग किया। उस प्रयोग का डायग्राम मैं आपके सामने बना देता हूं कि वो प्रयोग कुछ इस प्रकार से है। ये देखो, ये चुंबकीय पदार्थों को लटका दिया। कहां पर लटकाया? प्रबल चुंबकीय क्षेत्र वाली परिनालिका में, यानी कि एक परिनालिका है। जब परिनालिका में धारा प्रवाहित की जाएगी तो डियर स्टूडेंट्स क्या होगा कि उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। अपन ने जब चैप्टर नंबर सेवन पढ़ा था तो मैंने वहां पर आपको परिनालिका के बारे में पूरा डिटेल में बता दिया था कि कोई भी परिनालिका है, जब उसमें धारा प्रवाहित की जाती है तो उस परिनालिका के अंदर क्या उत्पन्न हो जाता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो इस प्रयोग के आधार पर जो अलग-अलग पदार्थ होते हैं उनका चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार फैराडे ने किस प्रकार दर्शाया। देखो, एक परिनालिका है, उस परिनालिका में धारा प्रवाहित की और धारा प्रवाहित करके उस परिनालिका के अंदर प्रबल चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न किया। किसको उत्पन्न किया? तीव्र चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न किया। अब इस परिनालिका के अंदर क्या है, अलग-अलग पदार्थों को लटकाया जाता है। इससे अलग-अलग पदार्थों को इस परिनालिका के अंदर लटकाया जाता है। तो हम देखते हैं, तो बच्चों हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, हम ये ऑब्जर्व करते हैं जैसे कुछ पदार्थ कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जैसे लोहा हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकिल हो गया, ये पदार्थ इस परिनालिका की ओर प्रबल बल के साथ खींचते हैं। यानी कि लोहा, कोबाल्ट और निकिल जो है परिनालिका के चुंबकीय क्षेत्र की तरफ प्रबल बल के साथ आकर्षित होते हैं, प्रबल बल के साथ अट्रैक्टेड होते हैं। यानी कि कम चुंबकीय क्षेत्र वाले भाग से अधिक चुंबकीय क्षेत्र वाले भाग की ओर क्या होते हैं, विस्थापित हो जाते हैं। ऐसे पदार्थों को लोह चुंबकीय पदार्थ कहते हैं। लोह चुंबकीय पदार्थ क्यों बोला? क्योंकि ये चुंबकीय क्षेत्र की तरफ प्रबल तरीके से आकर्षित हुए, प्रबल तरीके से अट्रैक्टेड हुए, इसलिए ऐसे पदार्थों को लोह चुंबकीय पदार्थ कहा गया। ठीक, ये तो हो गए फर्स्ट, जिसे बोलते हैं लोह चुंबकीय पदार्थ यानी कि फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। दूसरे होते हैं अनुचुंबकीय पदार्थ। अनुचुंबकीय पदार्थ यानी कि कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जैसे एल्यूमिनियम हो गई, क्रोमियम हो गया, ये पदार्थ जब इनको इस परिनालिका के अंदर लटकाएंगे तो ये पदार्थ भी जो है वो परिनालिका की तरफ आकर्षित होते हैं, परिनालिका की ओर खींचते हैं, लेकिन दुर्बल बल के साथ। यानी कि खींचते तो ये परिनालिका की तरफ है, चुंबकीय क्षेत्र की तरफ आकर्षित होते हैं, लेकिन जो इन पर बल लगता है वो दुर्बल होता है और ऐसे पदार्थों को अनुचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, और एक और होते हैं तीसरे, वो होते हैं प्रतिचुंबकीय पदार्थ। क्या होते हैं? प्रतिचुंबकीय पदार्थ। प्रतिचुंबकीय पदार्थ यानी कि कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जैसे जिंक हो गया, बिस्मिथ हो गया, सोना हो गया, चांदी हो गया, ये पदार्थ जब इस परिनालिका के अंदर लटकाएंगे तो ये इस चुंबकीय क्षेत्र से यानी परिनालिका के चुंबकीय क्षेत्र से विपरीत दिशा की ओर विस्थापित होते हैं। कहने का मतलब यह है कि कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जैसे जिंक, बिस्मिथ, सोना, चांदी, ये वाले पदार्थ जो है इस परिनालिका से परिनालिका के चुंबकीय क्षेत्र से दूर जाते हैं, दूर भागने की कोशिश करते हैं, यानी कि प्रतिकर्षित होते हैं। तो ऐसे पदार्थों को कौन से पदार्थ कहते हैं? प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ये हो गया पदार्थों का चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार कि पदार्थों को जब लटकाया गया चुंबकीय क्षेत्र में, यानी धारावाही परिनालिका में धारा को प्रवाहित कर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया, फिर उसमें अलग अलग पदार्थों को लटकाया गया, तो हमारे सामने कुछ इस तरीके के रिजल्ट आए और हमें पता चला कि इन इन पदार्थों का चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार इस तरीके से होता है। ये वाले पदार्थ ज्यादा आकर्षित होते हैं, कुछ पदार्थ कम आकर्षित होते हैं और कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र से प्रतिकर्षित होते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अब चलते हैं अपन इसके आगे के टॉपिक पर, जिसमें चुंबकत्व में प्रयुक्त होने वाली कुछ महत्वपूर्ण राशियां हैं, यानी कि चुंबकत्व में प्रयुक्त कुछ महत्वपूर्ण राशियां जो चुंबकीय क्षेत्र में प्रयुक्त होती है उनकी कुछ डेफिनेशन है। पहली है चुंबकन तीव्रता, पहली है चुंबकन तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी ऑफ Magnetism. तो बच्चों ये क्या होती है, इसकी मैं सीधी सी डेफिनेशन बता देता हूं, आप कहोगे तो एक और डेफिनेशन बताऊंगा लेकिन आप कह नहीं सकते मेरे से। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, चुंबकन तीव्रता यानी कि intensity of magnetism. Intensity of magnetism क्या होता है कि पदार्थ के एकांक आयतन में उपस्थित नेट चुंबकीय आघूर्ण को ही चुंबकन तीव्रता कहते हैं। इसे कैपिटल आई से व्यक्त करते हैं। किससे? कैपिटल आई से व्यक्त करते हैं। बच्चों एक बात और ध्यान रखना, जो चुंबकन तीव्रता आई है यानी कि इंटेंसिटी ऑफ Magnetism है, ये एक सदिश राशि है और इसका मात्रक एम्पियर पर मीटर होता है। क्या होता है? एम्पियर पर मीटर। तो मैंने क्या बताया आपको, पदार्थ के एकांक आयतन में उपस्थित नेट चुंबकीय आघूर्ण को चुंबकन तीव्रता कहते हैं, यानी कि आई बराबर हो जाएगा एम नेट, एम यानी कि चुंबकीय आघूर्ण कौन सा, नेट वाला अपॉन आयतन। यदि मैं बात करूं इसकी दूसरी परिभाषा की तो आप इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं और लिख सकते हैं कि नेट चुंबकीय आघूर्ण और आयतन के अनुपात को, नेट चुंबकीय आघूर्ण और आयतन के अनुपात को चुंबकन तीव्रता कहते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, यह तो बात हुई इंटेंसिटी ऑफ Magnetism यानी कि चुंबकन तीव्रता आई की। दूसरी जो परिभाषा है वो है चुंबकन क्षेत्र।
चुंबकन क्षेत्र इसे लिखते हैं कैपिटल एच से, यानी कि मैग्नेटाइजिंग फील्ड। इसको बोल क्या बोलते हैं, मैग्नेटाइजिंग फील्ड। तो मैं बात करूं एक ऐसा क्षेत्र जहां पर किसी पदार्थ को चुंबकन के लिए रखा जाता है, उस क्षेत्र को ही चुंबकन क्षेत्र कहते हैं। चुंबकन क्षेत्र भी एक सदिश राशि होती है और इसका मात्रक भी एम्पियर पर मीटर होता है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, और इसे कैपिटल एच से व्यक्त करते हैं, यानी कि एच बराबर होता है B naught upon mu naught. तो ध्यान रखना डियर स्टूडेंट्स। इसकी एक और परिभाषा की मैं बात करूं, ऐसे भी बोल, बोल सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र। क्या? चुंबकीय क्षेत्र और निर्वात की चुंबकशीलता के अनुपात को चुंबकन क्षेत्र कहते हैं, यानी कि मैग्नेटाइजिंग फील्ड कहते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ये हो गया मैग्नेटाइजिंग फील्ड। अब मैं बात करूं तीसरी डेफिनेशन की, तो तीसरी डेफिनेशन होती है चुंबकीय प्रवृत्ति। चुंबकीय प्रवृत्ति यानी कि इसको बोलते हैं इंग्लिश में मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स? मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। और इसको जो है वो प्रदर्शित करते हैं काई एम से, या ची भी बोल सकते हैं, काई भी बोल सकते हैं इसको, काई एम से इसको प्रदर्शित करते हैं। मैं तो जनरली इसको एक्स भी बोल देता हूँ, यानी कि इसको किससे डिनोट करते हैं, काई, काई से। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होगी? चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, मैं फॉर्मूला लिख देता हूं चुंबकीय प्रवृत्ति का, आई अपॉन एच। तो इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी? चुंबकन तीव्रता और चुंबकन क्षेत्र के अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, क्या बना? चुंबकन तीव्रता और चुंबकन क्षेत्र के अनुपात को चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। इसको मैं यदि आगे और सॉल्व करूं तो यहाँ से आई बराबर काई एम एच हो जाएगा। ये क्या है, एक तरीके से यदि मैं इसे स्थिरांक ले लूं, इसको मैं क्या ले लूं, स्थिरांक ले लूं, तो मैं इसको ऐसे लिख लिख सकता हूं, आई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके हो गया, एच के, यानी कि जितनी तीव्रता होगी, जितनी चुंबकन तीव्रता होगी, उतना ही चुंबकन क्षेत्र उत्पन्न होगा। कहने का मतलब यह है कि चुंबकन तीव्रता यदि बढ़ेगी तो चुंबकन क्षेत्र भी ऑटोमेटिक बढ़ेगा। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, एक और परिभाषा है, उसको बोलते हैं चुंबकीय पारगम्यता, पारगम्यता, या इसको बोल सकते हैं माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ये क्या होता है, ये जनरली छोटी छोटी डेफिनेशन है, इनके जो फॉर्मूले हैं वो अपने न्यूमेरिकल्स में काम आएंगे। इन डिफरेंट क्वांटिटीज के बीच में जब संबंध को शो करेंगे अपन, संबंध बताएंगे कि इन डिफरेंट क्वांटिटीज में, इन विभिन्न राशियों के बीच में क्या क्या संबंध है, तो वहां पर ये छोटे छोटे फॉर्मूले अपने काम आएंगे, तो इन्हें आपको ध्यान रखना है। हो सकता है एक नंबर में इनमें से वो एग्जाम में आपसे पूछ भी ले। तो बात करते हैं अपन माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता, चुंबकीय पारगम्यता की। तो मैं इसे ऐसे बोल सकता हूँ, किसी माध्यम में से चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुजरने की क्षमता को माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता कहते हैं। इसे म्यू से डिनोट करते हैं। किससे? इसे म्यू से व्यक्त करते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, एक और लास्ट डेफिनेशन है, वो है आपेक्षिक आपेक्षिक पारगम्यता। आपेक्षिक पारगम्यता को बोलते हैं रिलेटिव परमिएबिलिटी। इसको व्यक्त करते हैं म्यू आर से, और म्यू आर बराबर होता है म्यू अपॉन म्यू नॉट। क्या होता है डियर स्टूडेंट्स? म्यू आर यानी कि आपेक्षिक पारगम्यता या आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता किसके बराबर होती है? म्यू अपॉन म्यू नॉट के। यदि मैं इसे डेफिनेशन में लिखूं तो मैं क्या लिखूंगा कि माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता, माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता और निर्वात की चुंबकीय पारगम्यता के अनुपात को आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता या चुंबकशीलता कहते हैं। इसे म्यू आर से व्यक्त करते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ये थी अपनी कुछ चुंबकत्व में प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण राशियां और उनकी परिभाषाएं और उनके फॉर्मूले। अब अपन बात करते हैं अगले टॉपिक की। अगला टॉपिक जो है वो इन्हीं राशियों से रिलेटेड है कि इन राशियों में क्या-क्या संबंध है, ये ये राशियां एक दूसरे से एक दूसरे पर किस तरीके से निर्भर करती है, तो उसके बारे में संबंध है अपना। तो मैं टॉपिक लिख देता हूं, विभिन्न चुंबकीय राशियों में संबंध, यानी कि relation between different magnetic quantity. ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो ध्यान से सुनना क्या होता है। जब किसी भी परिनालिका में धारा प्रवाहित की जाती है तो अपन जानते हैं कि उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। वह चुंबकीय क्षेत्र उसके अंदर यानी परिनालिका के अंदर तो एक समान होता है, लेकिन परिनालिका के बाहर नगण्य होता है या ना के बराबर होता है। इस बात को मैं चौथी, पांचवी या छठी बार रिपीट करवा रहा हूं। जब पढ़ाया था तब भी बताया था, न्यूमेरिकल में बताया, इस चैप्टर में भी बताया। अपन जानते हैं कोई भी धारावाही परिनालिका है उसमें यदि विद्युत धारा प्रवाहित की जाएगी तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, और चुंबकीय क्षेत्र के उत्पन्न होने के कारण जब कोई भी लौह चुंबकीय पदार्थ को या चुंबकीय पदार्थ को उसके पास लाया जाता है तो प्रेरण के कारण दूसरा पदार्थ भी जो चुंबकित नहीं है, प्रेरण के कारण उसके पास लाया गया दूसरा पदार्थ भी क्या हो जाता है, चुंबकित हो जाता है। तो मैं यहाँ पर यह बोलना चाहता हूं, किसी भी धारावाही परिनालिका में धारा प्रवाहित की जाए तो उत्पन्न होने वाले चुंबकीय प्रेरण का मान मुक्त धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय प्रेरण व बंद धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय प्रेरण का योगफल के बराबर होता है। डियर स्टूडेंट्स ध्यान से सुनना, मैंने तुम्हें बताया, मैंने एक को लिख दिया B one, B B B zero और एक को लिख दिया बी वन। मैंने आपको यह बताया जब किसी भी परिनालिका में धारा प्रवाहित की जाती है तो उस धारावाही परिनालिका में चुंबकीय प्रेरण का मान मुक्त धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय प्रेरण व बद्ध धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय प्रेरण, या इसको बोल सकते हैं मुक्त धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र और बद्ध धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के योगफल के बराबर होता है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, यानी कि उस परिनालिका के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र होगा, जो चुंबकीय प्रेरण होगा, वो किसके बराबर होगा, B naught plus B one के, यानी मुक्त धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र या प्रेरण के वो बद्ध धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र या प्रेरण के योगफल के बराबर होता है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, I hope आपको समझ में आ गया होगा। मैंने एक बात अभी और आपको बताई थी कि अपने पास जो चुंबकन क्षेत्र होता है, चुंबकन क्षेत्र होता है, ये H बराबर किसके होता है, B naught upon mu naught के, अभी पढ़ा था अपन ने। तो यहाँ से बी नॉट बराबर क्या लिख दूं मैं, म्यू नॉट एच लिख सकता हूं। इधर गुणा हो जाएगा तो ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। एक चीज और, जो बद्ध धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है वह चुंबकन तीव्रता के समानुपाती होता है। ध्यान रखना इस चीज को, मुक्त बद्ध धाराओं के कारण उत्पन्न चुंबकीय प्रेरण या चुंबकीय क्षेत्र चुंबकन तीव्रता के समानुपाती होता है, यानी कि ये जो B1 है ये किसके समानुपाती हो जाएगा, चुंबकन तीव्रता के, जिसे मैं क्या लिख देता हूं, आई, आई लिखते हैं चुंबकन तीव्रता को। तो B1 बराबर, इसको भी ओपन कर देते हैं, म्यू नॉट आई हो जाएगा, ये एक हो गया, ये समीकरण नंबर एक, ये दो और ये तीन। तो मैं इन दोनों का मान समीकरण नंबर एक में रख दूं, बी, बी नॉट भी आ गया, बी वन भी है, मैं यहां पर रख देता हूं। तो समीकरण एक से बी बराबर क्या हो जाएगा, Mu naught H plus B one mu naught I के। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ से मैं क्या कॉमन ले लूं, म्यू नॉट, तो म्यू नॉट बराबर किसके हो जाएगा, एच प्लस आई के। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, म्यू नॉट मैंने कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचा, एच प्लस आई। और अभी मैंने आपको बताया था ये काई एम किसके बराबर होता है, आई अपॉन एच के। तो यहाँ से आई बराबर क्या आ जाएगा, X M chi M H आ जाएगा। तो इस आई की जगह, इस आई की जगह मैं ये पुट पुट कर दूं, यानी कि समीकरण नंबर चार हो जाएगी है। समीकरण चार में आई का मान रखने पर तो B बराबर म्यू नॉट एच तो जैसा का जैसा है ही सही, आई की जगह मैं क्या लिख देता हूँ, प्लस ये मैंने लिख दिया यहाँ पर, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आई की जगह, इस आई की जगह मैंने क्या लिख दिया, ये लिख दिया, तो B बराबर म्यू नॉट, अब H यहाँ पर भी, H यहाँ पर भी है, मैं कॉमन ले लूं तो H भी कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचा, H बाहर आ गया तो वन प्लस काई एम बच गया, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। अब मैं क्या करता हूँ, इस B को, इस H को इस B के नीचे ले लेता हूँ, यानी कि ये इधर आ जाएगा, इधर बचेगा mu naught one plus chi M. और अपन जानते हैं B अपॉन H, जब मैंने तुम्हें बताया था B अपॉन H जो होता है वो किसके बराबर होता है बच्चों, वो होता है म्यू के। कैसे, चूंकि यहाँ पर देखो आप चुंबकन क्षेत्र को मैंने क्या लिख रखा है, H बराबर B upon mu naught, B naught upon mu naught लिख रखा है। यदि मैं माध्यम की बात करूं, ये किसके म्यू नॉट किसको रिप्रेजेंट करता है, निर्वात को। यदि मैं बात करूं माध्यम की तो मैं यहाँ से जीरो हटा, ये हटा दूं नोट के साइन, तो H बराबर क्या होगा, B अपॉन म्यू हो गया। तो यहाँ से B अपॉन H बराबर किसके हो जाएगा, म्यू के हो जाएगा। ये म्यू इधर चला जाएगा और ये H इस B के नीचे आ जाएगा, तो B अपॉन H किसके बराबर हो गया डियर स्टूडेंट्स, म्यू के बराबर हो गया। तो मैं B अपॉन H किसके बराबर लिख दूं, म्यू के बराबर लिख देता हूं। म्यू बराबर क्या आ गया, mu naught one plus chi M, ठीक है। तो एक रिलेशन तो अपने पास ही आ गया। यदि इसको आगे और सॉल्व करूं मैं तो म्यू अपॉन म्यू नॉट, इस म्यू नॉट को भी इसके नीचे ले लिया, बराबर वन प्लस काई एम आ गया, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। और अपन मैंने अभी आपको बताया था कि आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता या चुंबकीयशीलता किसके बराबर होती है, चूंकि म्यू आर किसके बराबर होता है, म्यू अपॉन म्यू नॉट के, तो इसकी जगह मैं क्या लिख दूं, म्यू आर लिख दूं, तो रिलेशन क्या बन जाएगा अपने पास, म्यू आर बराबर वन प्लस काई एम, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। ये डिफरेंट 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 चुंबकीय राशियों के बीच में संबंध हो गया, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। ये बात हो गई चुंबकीय राशियों में संबंध की। अब चलते हैं अपन कि अपन ने राशियां पढ़ ली, उनके बीच में संबंध पढ़ लिया, तो एक न्यूमेरिकल की बात कर लेते हैं। और न्यूमेरिकल यहाँ पर मैं वो सॉल्व करवाता हूँ जो न्यूमेरिकल या तो आया हुआ है या फिर आने की बहुत ज्यादा संभावना है, ठीक है बच्चों। तो मैं यदि न्यूमेरिकल की बात करूं, न्यूमेरिकल वैसे बहुत हैं, आप इन सब टॉपिक्स को पढ़ने के बाद क्या करें, अपनी जो टेक्स्ट बुक है आरबीएससी की, CBSE की, उसमें से न्यूमेरिकल्स ढूंढें और उन्हें करने की कोशिश करें। नहीं आए समझ में तो एक बार देखें, और फिर भी यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो बिल्कुल मैंने आपसे कह रखा है कि आप कमेंट बॉक्स में जल्द से जल्द कमेंट करें ताकि वो न्यूमेरिकल मेरे पास पहुंचे और मैं उसका जल्द से जल्द समाधान कर कर आप तक पहुंचा दूं। तो डियर स्टूडेंट, बात करते हैं अपन न्यूमेरिकल की। तो न्यूमेरिकल है मेरे पास, आ, एक अनुचुंबकीय पदार्थ, एक अनुचुंबकीय पदार्थ है, कोई सा भी ले लो, आ, क्रोमियम ले लो या एल्यूमिनियम ले सकते हैं। क्रोमियम मैंने लिया, क्रोमियम। एक अनुचुंबकीय पदार्थ क्रोमियम है जिसकी जिसकी चुंबकीय प्रवृत्ति, जिसकी चुंबकीय प्रवृत्ति कितनी है बच्चों, सपोज करो 2.5 इंटू दस की घात माइनस चार है, यूनिट लेस है ये, जिसकी चुंबकीय प्रवृत्ति 2.5 इंटू दस की घात माइनस चार है, तो निरपेक्ष व आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ये न्यूमेरिकल है अपने पास। अनुचुंबकीय पदार्थ है अपने पास क्रोमियम, जिसकी चुंबकीय प्रवृत्ति यानी कि क्या दे रखा है, काई एम कितना दे रखा है, 2.5 इंटू दस की घात माइनस चार दे रखा है। अपन से पूछ रहा है वो निरपेक्षिक आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता, निरपेक्षिक बोले तो म्यू और आपेक्षिक बोले तो म्यू आर, ये दोनों अपन से पूछ रहा है, तो बिल्कुल अपन इन दोनों को पता कर सकते हैं। क्योंकि अभी अपन ने विभिन्न चुंबकीय राशियों में संबंध पढ़ा था, तो मैंने बताया था म्यू बराबर mu naught one plus chi M के बराबर होता है, तो म्यू बराबर म्यू नॉट किसके बराबर हो जाएगा, चार पाई इंटू दस की घात माइनस सेवन के। अपन ने इसको बहुत बार पढ़ लिया, चार पाई इंटू दस की घात माइनस सेवन म्यू नॉट का मान होता है। वन प्लस एक्स एम क्या दे रखा है अपने पास, दो पॉइंट पाँच इंटू दस की घात माइनस चार, तो सोल्व करते हैं इसे, चार इंटू तीन पॉइंट चौदह इंटू दस की घात माइनस सात वन प्लस, अब देखो ये दस की घात माइनस चार है, ये दस की घात माइनस चार नीचे जाएगी तो प्लस की दस की घात चार हो जाएगी। तो इस पॉइंट को मैं यहीं पे ओपन कर दूं, मैं क्या करूं कि चार अंक छोड़ के पॉइंट लगा देता हूं। कैसे, देखो zero point zero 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 two five, इस पूरे को मैं ये लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पर क्या है दो पॉइंट पाँच अपॉन दस की घात चार, यानी कि नीचे क्या हो गया दस हजार हो गया। ठीक है, तो पॉइंट कितने अंक छोड़कर लगाना है, चार अंक छोड़कर, एक दो तीन चार, और एक ये पॉइंट तो पहले का ही सही, तो इस इस पूरे को मैंने क्या लिख दिया, ये लिख दिया यहाँ पर। आप ऑब्वियस टेंथ पास करके आए हैं, इलेवन पास की है, मैथमेटिक्स अच्छे तरीके से पढ़िए तो आप सोल्व कर सकते हैं इसे। म्यू बराबर चार तिया बारह, चार चौदह छप्पन, twelve point fifty six into ten raise to minus seven, और इस एक में इसको जोड़ दूं तो क्या बन जाएगा, one point zero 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 two five बन जाएगा। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अब इसको मैं यदि इससे मल्टीप्लाई करूं, किसको, इससे 12.56 को 1.00025 से मल्टीप्लाई करूं तो लगभग लगभग एक से मल्टीप्लाई हो रहा है ये, तो एक को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, लगभग यही आएगा बारह पॉइंट छप्पन इंटू दस के घात माइनस सेवन हेनरी पर मीटर इसकी यूनिट होती है। किसकी, निरपेक्ष चुंबकीय पारगम्यता या चुंबकशीलता की। तो ये तो आ गया म्यू, और अपन को क्या निकालना है, म्यू नोट भी तो निकालना है, नहीं म्यू आर भी निकालना है। तो म्यू आर क्या निकल जाएगा, क्योंकि अपन जानते हैं म्यू आर बराबर होता है वन प्लस काई एम के, तो म्यू आर बराबर वन प्लस काई एम क्या दे रखा है टू पॉइंट फाइव इंटू दस के घात माइनस चार, तो म्यू आर बराबर वन प्लस इसको वापस मैं वही zero point zero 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 two five, तो म्यू आर बराबर क्या हो जाएगा, एक को जोड़ दूं मैं इसमें तो one point zero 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 two five answer आ जाएगा मेरे पास। ये तो आगे निरपेक्ष चुंबकीय पारगम्यता या चुंबकशीलता, ये आगे आपेक्षिक चुंबकीय पारगम्यता या चुंबकशीलता। तो ये हो गया अपना न्यूमेरिकल्स, जो इसका रिमेनिंग पार्ट है, और I hope वो खत्म हो जाएगा पूरी तरीके से। कल की क्लास में जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, इसके आगे का जो रिमेनिंग बचा हुआ पार्ट है वो अपन कल की ऑनलाइन क्लास में डिस्कस करेंगे और चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। और बच्चों में एक ला आपसे एक बार और बोलना चाहूँगा कि यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।